टॉपिक नंबर फोर है रक्षा क्षेत्र से घटनाक्रम से संबंधित यहाँ पर प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को कवर कर लेते हैं, उसके बाद MCQ को देखते हैं। देखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो संयुक्त सैन्य अभ्यास पूछे जाते हैं वह संयुक्त सैन्य अभ्यास के नाम दे दिए जाते हैं और कंट्रियों के नाम पूछ लिए जाते हैं, और ज़्यादा इनको टफ बनाना होता है तो ये आयोजन स्थल भी पूछ लेते हैं। तो यहाँ पर आपको यही चीज़ें यहाँ पर देखनी है। ठीक है दोस्तों, तो पहला जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है इसका नाम है अल मोहम्मद अल हिंदी 2021। तो यह युद्धाभ्यास किन किन देशों के बीच हुआ है? तो यह भारत और सऊदी अरब के बीच हुआ है और आयोजन का जो स्थल रहा वह रहा सऊदी अरब। ठीक है, तो भारत और सऊदी अरब के नौसेनाओं के मध्य। मालाबार अभ्यास 2021 तो भारत और अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, तो चार कंट्रियों के बीच है। एग्जाम में ज़्यादातर ये भी पूछा जाता है मालाबार किन किन कंट्रियों, तो ये है भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। आयोजन जो स्थल रहा वह इंडो पैसिफिक गुआम के तट पर नौसेनाओं के मध्य रहा। इंद्र अभ्यास जो कि बारहवां संस्करण 2021 का हुआ है, तो इंद्र जो अभ्यास है भारत और रूस के मध्य होता है और यह इसका आयोजन स्थल जो रहा वह दक्षिणी रूस के वोल्गोग्राड क्षेत्र में। साझा भाग्य 2021 किन किन कंट्री के बीच रहा? तो साझा भाग्य अभ्यास पाकिस्तान, चाइना, थाईलैंड और मंगोलिया के मध्य। कहाँ पर आयोजन हुआ यह? चाइना में। काजिंद 2021 तो भारत और कजाकिस्तान के मध्य प्रशिक्षण नोड आयशा बीबी कजाकिस्तान में हुआ था। जायर अल बहर टू 2021 तो यह भारत और कतर के बीच है। कहाँ पर संपन्न हुआ? तो फारस की खाड़ी में। अगला है आपका टी टी एक्स 2021, ठीक है, तो ये ट्राइलेटरल है और यह किन किन कंट्री के बीच हुआ है? तो भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच। ठीक है, भारत, श्रीलंका, मालदीव, और यह वर्चुअल टेबल टॉप अभ्यास रहा है। अगला है आपका सीकैट 2021, तो यह भारत और अमेरिका के बीच रहा है और सिंगापुर में इसका आयोजन स्थल रहा है। देख रहे हैं भारत अमेरिका के बीच रहा, लेकिन जो आयोजन स्थल है वो कहाँ है? सिंगापुर। तो मान लो एग्जाम में पूछ दिया जाए कि हाल ही में सीकैट अभ्यास जो 2021 हुआ किन किन कंट्री के बीच, या इस तरह पूछेंगे अगर कि सीकैट 2021 2021 भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ, इसका आयोजन स्थल क्या रहा, कोई स्थान डाल देंगे सिंगापुर का, वो अमेरिका का, और एक स्थान डाल देंगे भारत का, और एक डाल देंगे सिंगापुर का, कोई और चौथा ऑप्शन डाल देंगे। तो ज़्यादातर जो बिना पढ़े लगाएंगे वो तो भारत और अमेरिका में से कोई एक स्थल चुन लेंगे, वहाँ पर लगा देंगे। लेकिन देख रहे हैं इसका जो आयोजन स्थल रहा वो सिंगापुर, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला जो आपका पॉइंट है वो है सी ब्रिज 2021, तो नाटो सदस्य के बीच हुआ है काला सागर में। वरुणा 2021 भारत और फ्रांस के बीच अरब सागर में। सैन्य अभ्यास खंजर 2021, तो खंजर जो है ये भारत और किर्गिस्तान के मध्य हुआ है और यह किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में। लापिरोज अभ्यास 2021 भारत और क्वाड देशों के बीच हुआ है, ठीक है। और इसका जो आयोजन स्थल रहा वो बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। क्वाड कंट्री में कौन कौन सी आती हैं, तो क्वाड कंट्री में एक तो अपना प्यारा भारत है, साथ ही अमेरिका है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। यानी कि जो मालाबार अभ्यास में शामिल कंट्री होती हैं भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, तो ये चारों कंट्री यानी क्वाड हो गए, और इसके साथ फ्रांस। तो इसका अभ्यास का नाम क्या रहा, लापिरोज। अगला है आपका कोंकण अभ्यास 2021, तो भारत और ब्रिटेन के बीच इंग्लैंड के पोर्ट्समाउथ में। चलिए अगला पॉइंट है दोस्तों शांतिर, अगला है शांतिर अग्रोसेना 2021, तो इनमें शामिल जो कंट्री है भारत है, भूटान है, श्रीलंका, बांग्लादेश। अब इसमें प्रश्न बना दें कि हाल ही में संपन्न हुए शांतिर अग्रोसेना 2021 किन किन बीच निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री शामिल नहीं, और उसमें जो ग्रुप रहेगा भारत, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश, वही ग्रुप आपका जो है ऑप्शन में सही होगा। तो ये कहाँ संपन्न हुआ, बांग्लादेश में। सी विजिल 2021 ये नौसेना, कोस्ट गार्ड, समुद्री एजेंसियों के बीच रहा और 13 तटवर्ती राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में संपन्न हुआ। अगला है आपका पासेक्स 2021, तो भारत और अमेरिका के बीच संपन्न हुआ हिंद महासागर में। जायद तलवार, तो यह भारत संयुक्त अरब अमीरात के बीच अबू धाबी तट पर हुआ। एम्फेक्स 2021, तो भारत की तीनों सेनाओं के मध्य हुआ है हिंद महासागर में। अगला है वज्र प्रहार 2021, तो भारत और अमेरिका के मध्य हिमाचल प्रदेश के बल बकलोह में, ठीक है।
दस्तलिक टू, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य हुआ है उत्तराखंड के रानीखेत में, ठीक है, भारत और उज्बेकिस्तान की थल सेनाओं के मध्य। अगला जो आपका पॉइंट है वो है डेजर्ट नाइट 2021, जो कि भारत और फ्रांस के मध्य हुआ है जोधपुर राजस्थान में। तो आपने देखा कि फ्रांस के साथ एक तो डेजर्ट नाइट 2021, साथ ही फ्रांस के साथ हुआ है वरुणा 2021, और भारत और फ्रांस के बीच एक और है जिसका नाम है, अब यहाँ पर दिया नहीं है, ठीक है, तो एक गरुड़ होता है, ठीक है, जिसमें कि आप देखते हैं जो भारत और फ्रांस के बीच गरुड़ यानी दोनों देशों की वायुसेनाओं के मध्य होता है, जबकि ये जो वरुणा 2021 है यह नौसेनाओं के मध्य, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं क्वेश्चन और आंसर की ओर। पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, यहाँ पर सैन्य शक्ति की बात की जा रही है। सैन्य शक्ति के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स क्या है? ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, यहाँ पर भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का जो स्थान है दोस्तों वह चौथा स्थान है। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना ने किस देश की नौसेना के साथ समुद्र सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण चीन सागर में पैसेज एक्सरसाइज किया है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए वियतनाम। अगला जो प्रश्न है आपका वो है, किस देश ने हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बेड़ा स्थापित किया है? Correct answer is option D China. अगला प्रश्न है कि bureau of police research and development की रिपोर्ट के अनुसार भारत के पुलिस बल में कितने प्रतिशत महिलाएं हैं? Correct answer is option A ten point three percentage है। अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान भारतीय वायुसेना द्वारा अन्य देशों से मेडिकल ऑक्सीजन एवं अन्य आवश्यक वस्तुओं को पूर्ति करने के लिए किस अभियान की शुरुआत की गई है? Most important point that is operation Samudra Setu two. Option A is correct answer. अगला प्रश्न है, आठ मई को भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब सागर में किस देश के साथ पैसेज एक्सरसाइज की? दक्षिण अरब सागर में करेक्ट आंसर होगा आपका Indonesia. Option A is correct answer. Bharat ने किस देश के साथ कॉर्पोरेट युद्धाभ्यास का आयोजन किया है? ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, भारत और थाईलैंड के मध्य। किस राज्य में लॉन्च पैड योजना की शुरुआत की गई है? लॉन्च पैड योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने किया है। ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब हो जाएगा। राजस्थान में द्विपक्षीय वायुसेनाओं के बीच एक्स डिजर्ट यानी एक्सरसाइज डेजर्ट नाइन नाइट 2021 युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया, तो यह किन किन कंट्री के बीच रहा? ई एक्स डिजर्ट, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी भारत और फ्रांस के बीच।
प्रश्न संख्या 10 है, ला पेरोज नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किस देश ने किया जिसमें क्वाड देशों ने भी भाग लिया? तो क्वाड देशों में आपने देखा था ला पेरोज को, जिसमें कि फ्रांस के साथ साथ क्वाड देश भी थे। तो यहाँ पर आपका सी ओ बी जो आप जो फ्रांस है यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अभी आपने सबसे नीचे जो नोट देखा था वहाँ पर, ठीक है, वो ला पेरोज था, तो उसमें फ्रांस था plus Quad country. Quad country में कौन सी है? तो अपने इंडिया है, जापान है, ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया है, और कौन सी कंट्री है चौथी? चौथी जो कंट्री है आपकी, चौथी कंट्री जापान। ठीक है, चलो अगला प्रश्न नंबर 11 है दोस्तों आपका कि किस देश ने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी फ्रांस। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्धाभ्यास की सोलहवें संस्करण का समापन हुआ? तो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी भारत और अमेरिका। युद्धाभ्यास के दौरान किन किस देश की पनडुब्बी नाम क्या है के आर आई नागला गुम हो गई, जिसकी खोज के लिए एक ऑपरेशन चला गया, नाम क्या है? ऑपरेशन तेमान। तो किस देश की पनडुब्बी रही? आपका सही जवाब होगा इंडोनेशिया की। तो इंडोनेशिया की पनडुब्बी जो डूबी, नाम क्या रहा? नाम था के आर आई नंगाला। ठीक है, तो ये नाम रहा 402। इसके लिए कौन सा अभियान चलाया गया गुम हो गई खोजने के लिए? तो ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन तेमान। चलिए अगला प्रश्न आता है दोस्तों कि किस देश की नौसेना ने अप्रैल में हिंद महासागर में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन की शुरुआत किया? आपका यहाँ पर सही जवाब होगा America. Option D is correct answer. DRDO द्वारा निर्मित पहली मोटर बाइक एम्बुलेंस सेवा को सीआरपीएफ को सौंपा गया, इसका नाम क्या है? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी रक्षिता। वज्र प्रहार किन दो देशों का संयुक्त सैन्य अभ्यास है? वज्र प्रहार जो है वह भारत और अमेरिका। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। 8 मई को भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब सागर में किस देश के साथ पैसेज एक्सरसाइज किया है? सही जवाब होगा आपका Option A Indonesia. J N P T भारतीय वायुसेना की पहली महिला उड़ान टेस्ट इंजीनियर कौन बनी है? आपका सही जवाब होगा आश्रिता वी ओलेटी। किस देश द्वारा मार्च में बहुराष्ट्रीय वायुसेना युद्धाभ्यास डेजर्ट फ्लैग फोर का आयोजन किया गया? सही जवाब होगा आपका यूनाइटेड अरब अमीरात। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि कितने सीआरपीएफ महिला कर्मियों को पहली बार विशेष कमांडो फोर्स कोबरा में शामिल किया गया है? Correct answer is option B 34। फरवरी 2021 में भारत ने किस अन्य देश के साथ अरब सागर में नौसैनिक अभ्यास पासेक्स संपन्न किया है? Correct answer is option D Indonesia. SCO सदस्य देशों द्वारा पाबी एंटी टेरर 2021 युद्धाभ्यास का आयोजन किस देश में किया जाएगा? Correct answer is option B Pakistan. Next, भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट शुरू किया है? पहला ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट, आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सिक्किम। अगला प्रश्न है कि भारत ने किस देश के साथ कॉर्पोरेट युद्धाभ्यास का आयोजन किया है? करेक्ट आंसर इज भारत और थाईलैंड। अगला प्रश्न है उत्तरी अटलांटिक हिंद संधि संगठन दैट इज नाटो, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन देशों ने किस देश में संयुक्त सैन्य अभ्यास that is defender Europe 2021 में भाग लिया है? Correct answer is option D Albania. Next, भारतीय सेना ने किसके साथ पहली बार संयुक्त सैन्य अभ्यास E U N A V F O R संपन्न किया है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा यूरोपीय संघ। ऑप्शन यहाँ पर भी सही जवाब होगा। 27, भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला green solar energy harvesting plant शुरू किया है? Correct answer is option C Sikkim. Sukma जिले में केंद्रीय अर्धसैनिक बलों और माओवादियों के बीच हुए मुठभेड़ में 22 जवान शहीद हो गए। सुकमा जिला किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी छत्तीसगढ़।
भारत ने किस राज्य को सॉरी भारत ने किस देश को गश्ती जहाज that is P S Zoroaster प्रदान किया है? मोस्ट इम्पॉर्टेंट तथ्य है। करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी सेशल्स। भारत ने किस देश के साथ मिलकर anti torpedo defence system said विकसित करने का निर्णय लिया है? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी इजराइल। भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत को वर्ष 2022 तक चालू करने की योजना है, जिसका नाम क्या है? तो भारत का पहला जो स्वदेशी वाहक पोत है इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। पहला स्वदेशी विमान होगा तो क्रांति, एक तरह से इस तरह याद रखना, क्रांति से विक्रांत। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना द्वारा रिटायर किए गए आईएनएस राजपूत के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? आईएनएस राजपूत भारत का पहला विध्वंसक पोत था और इसे वर्ष 1980 में नौसेना में शामिल किया गया था। दोनों के दोनों कथन बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। तो इसी के साथ हमारा जो राष्ट्रीय रक्षा से संबंधित जो घटनाक्रम रहे यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। टोटल 32 MCQ को यहाँ पर कवर किया गया। तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। Thanks for watching, God bless you all.